Okay, hey all right and welcome to all in today's the Hindu newspaper discussion. देखिए 20 से लेके 22 मिनट के बीच में हम ये पूरा न्यूज़पेपर डिस्कशन विथ नोट्स आपको एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले आपको हर एक पेज वाइज नोट्स आपको सबसे पहले शेयर किया जाता है कि हर एक पेज वाइज डिस्कशन होता है। पेज वन में जाएंगे, फिर पेज टू में जाएंगे, तो पेज वन में जो भी न्यूज़ होंगी वो आपको उसके नोट्स भी मिलेंगे। नोट्स कहाँ मिलेंगे फ्री में, वो मैं आपको शो कर देता हूँ। टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, यहाँ पर सर्च बॉक्स आपको दिख रहा होगा, वहाँ पर सर्च करना है pankaj bohra ऑफिशियल। तो यहाँ पर आपको डेली के बेसिस पर जितने भी नोट्स होते हैं वो आपको मिल जाएंगे। देखिए पर्स ने फिशिंग ये क्या होती है, यहाँ पर सब आपको इसी पूरे आर्टिकल में देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, सभी न्यूज़ आपको इसी चैनल पर मिल जाएंगी टेलीग्राम में, तो यहाँ पर आप वीडियो देख सकते हैं। Now start करते हैं आज का न्यूज़पेपर डिस्कशन। साथ ही साथ आप आंसर राइटिंग कर सकते हैं। जो आने वाली मंडे है तब से हमारा आंसर राइटिंग का प्रोग्राम शुरू हो रहा है। आप अपने को रजिस्टर करवा सकते हैं। डेली के बेसिस पे एक आंसर राइटिंग की जाएगी, प्लस संडे को एक ऐसे राइटिंग की जाएगी। तो स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़ डिस्कशन। सबसे पहले पेज नंबर वन में जाते हैं। देखिए कौन कौन सी चीज़ इग्नोर करनी है। सबसे पहले ये एडवर्टाइजमेंट इग्नोर करो। अब देखो न्यूज़ कौन सी आती है। सबसे पहले ये है, केंद्र के मंत्री क्या कहते हैं। केंद्र के मंत्री कहते हैं कि राज्यों को मनरेगा के जो बचे हुए पैसे हैं लेबर्स के, उनको देना ही पड़ेगा। अभी यूनियन बजट जो आया आपका 2023-2024, उसमें क्या बोला गया कि Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act के अंतर्गत उन्नीस सौ इक्यानबे में ये स्कीम आई थी, पीवी नरसिम्हा राव की तब सरकार थी मनरेगा की। मनरेगा वो लेके आए थे। मनरेगा के अंदर क्या होता है, सौ दिन का रोजगार मिलता है ग्रामीण क्षेत्र में, यानी कि रूरल एरियाज़ में जो लोग क्या हैं, अनस्किल्ड हैं, जो सिर्फ लेबर ही कर सकते हैं। तो अब हुआ क्या, जब कोविड नाइन्टीन आया था सभी लोग आ, मनरेगा के कामों में लगे हुए थे। कोई नाली बना रहा है तो क्या कोई नहर बना रहा है, कोई स्कूल बना रहा है, है ना, अलग अलग राज्य पर। दो से तीन महीने के उनको जो मंथली इनकम होती है उनकी, वो नहीं मिली है। तो इस बार यूनियन बजट में भी कई करोड़ों बांटे गए। तो स्टेट्स को, राज्यों को, यहाँ पर केंद्र मंत्री ने ये बोला कि राज्यों को पे करने पड़ेंगे जिन लोगों ने भी काम किया है। मनरेगा के बारे में ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, फिर भी आपको शो कर देता हूँ। मनरेगा देखिए, मनरेगा का फुल फॉर्म है Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. सात सितंबर 2005 को ये एनेक्ट किया गया। हिस्ट्री की अगर बारे में बात करूंगा, 1991 में जो पीवी नरसिम्हा राव की सरकार है उसने सोचा कि हम एक स्कीम चलाते हैं जिन जिनमें इंफ्रास्ट्रक्चर तो डेवलप हो, साथ ही साथ लोगों की फूड सिक्योरिटी भी बढ़े। तो मनरेगा का पूरा काम यही रहता है कि सौ दिन का रोजगार गारंटेड, अनस्किल्ड लेबर्स को, इकोनॉमिक सिक्योरिटी को बढ़ाना। और आ, मनरेगा के वजह से क्या होता था, जो ग्रामीण क्षेत्र से लोग शहरी क्षेत्र में जाते थे, यानी कि जिसे माइग्रेशन कहते हैं, वो भी रुक जाता है, राइट। चलिए अब दूसरी बात करते हैं।
यहाँ पर अभी आपको नहीं है। जी ट्वेंटी समिट की प्रेसिडेंसी देखिए इंडिया करने वाला है इस बार, और भारत इसकी मेज़बानी करेगा और भारत प्रेसिडेंशियल उसको एज ए कैटेगरी में डाला गया है और दिल्ली में होगा, तो इस बार जी ट्वेंटी की समिट में बढ़ाना पड़ेगा। जी ट्वेंटी क्या है? जी ट्वेंटी उन्नीस देश, उन्नीस अलग अलग कंट्री, जिसमें डेवलप्ड कंट्रीज़ भी आती हैं, जैसे भारत है, यूएसए है, जापान है, प्लस एक यूरोपियन यूनियन आती है। तो बीस लोग क्या करते हैं, मिलके कैसे ग्लोबल को, पूरे वर्ल्ड को बढ़ा सकते हैं, इम्प्रूव कर सकते हैं, वो बताया जाता है। चलिए, त्रिपुरा में होते हैं स्टेट असेंबली के इलेक्शन, और बात की जाती है कि इतना ज़्यादा वॉयलेंस होते हुए भी 86 परसेंट यानी कि छियासी प्रतिशत लोगों ने वोट डाला, जो कि एक अच्छी बात है। मैं कहूँगा ये त्रिपुरा नॉर्थ ईस्ट के जो राज्य हैं, पॉलिटिकल अवेयरनेस बहुत ज़्यादा है, इवन लैंग्वेज कैपेबिलिटी, बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जिन्होंने इंग्लिश एज ए मीडियम भी चुना है, जो कि बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जो नॉर्थ ईस्ट के हैं, वो बहुत आगे चल रहे हैं। देखो 86 परसेंट बहुत बड़ी बात होती है। इवन उत्तराखंड की हिस्ट्री में अगर आप देखोगे 64, 68, इससे ज़्यादा पोलिंग आपको नहीं देखने को मिलती है। बट त्रिपुरा में आप देखोगे, इवन देखो अमित मेघा, आसाम, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय। तो त्रिपुरा एक ऐसा राज्य भी है जहाँ पर जिसको सिक्स्थ शेड्यूल की कैटेगरी में डाला गया है। अभी लद्दाख भी यूनियन टेरिटरी डिमांड कर रही है कि वो भी सिक्स्थ शेड्यूल में आना चाहती है, ठीक है। तो इससे हम ये देख सकते हैं। इस बार क्या हुआ है, ट्राई यानी कि telecom regulatory authority of India, TRAI बहुत इंपॉर्टेंट है, telecom regulatory authority of India. इसने क्या किया, देखो ये करती क्या है, सबसे पहले ये एक्ट जान लीजिए। ये 1997 का एक्ट है, telecom regulatory authority of India. जैसे हमारे इंडिया में वोडाफोन, आइडिया, जियो ये वगैरह चलते हैं, तो अगर ये अगर अचानक से बोलते हैं कि एक जी बी अब आपको सौ रुपये का मिलेगा, तो हम डायरेक्ट ट्रिब्यूनल इनके ट्राई के डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल में भी जा सकते हैं। कहने का मतलब है ट्राई ही क्या करती है, जो नेटवर्क प्रोवाइडर हैं उन पर लाइसेंसिंग फ़ीस भी लेती है। तो अभी ट्राई ने कहा है कि जो लोग स्पैम ओटीपी वगैरह भेजते हैं उस पर हम कड़ी गाइडलाइन लाने वाले हैं। बस ट्राई का एक एक्ट याद रख लेना, ट्राई का एक्ट है आपका 1997, राइट, ये चीज़ याद रखना। अब देखो पहले पेज के सभी न्यूज़ हो गई, मैंने ये भी बता दिया, ये भी बता दिया, ये भी बता दिया और इवन ये भी बता दिया, तो चार की चार ख़त्म, पहले पेज में एंड हो गया ना। अब देखो पेज नंबर टू, कोई मतलब नहीं है, कोई मतलब नहीं है। एलजी बाईपास गवर्नमेंट, ये कुछ मतलब नहीं है। Delhi police recreates crime scene in Nikki Yadav murder case, कोई मतलब नहीं है, ये वाला मतलब नहीं है। देखो पेज नंबर थ्री में आ गए चलते चलते, और चलते चलते हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश सरकार की, उन्होंने क्या किया है। तो अगर कोई स्कीम के बारे में, हाँ कि जो हिमाचल प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तो अपने आप में खास बात है ये, बट जो इंडिया लेवल पे भी बात कर रहे हैं तो हिमाचल प्रदेश सरकार ने एक फ्लैगशिप स्कीम लाई है। फ्लैगशिप का मतलब क्या होता है, जैसे केंद्र की फ्लैगशिप कोई स्कीम बोलते हैं तो फ्लैगशिप का मतलब क्या होता है कि केंद्र सरकार की जो प्रायोरिटी बेस्ड लिस्ट होगी कि हाँ इस पर केंद्र सरकार जैसे शिक्षा में, स्वास्थ्य में, इन पर बहुत सारी स्कीम लाती है। तो अगर कोई पूछे कि मुख्यमंत्री सुख आश्रय स्कीम, मुख्यमंत्री सुख आश्रय स्कीम, इसके अंतर्गत क्या होगा, जो ऑर्फन हैं, जो अनाथ लोग हैं, जो अपने रिश्तेदार के साथ रहते हैं, स्पेशली एबल्ड चिल्ड्रन हैं, जो अपाहिज हैं, विमेंस हैं, सीनियर सिटीजन हैं, जिनको आ, उनके घर वाले रख नहीं रहे हैं, तो चिल्ड्रंस को अडॉप्ट करने के लिए मुख्यमंत्री सुख आश्रय, आश्रय देना, ठीक है। तो कौन सी सरकार का है? हिमाचल प्रदेश सरकार का ये पूरी स्कीम है, अगर डायरेक्टली पूछा जाए तो, ठीक है। तो पेज नंबर देखो थ्री भी पूरा कंप्लीट हो गया। अब देखो पेज नंबर फोर में आते हैं। पेज नंबर फोर में ये आता है कि आप ये एक एग्जाम्पल की तरह इसको यूज़ कर सकते हैं कि एग्रीकल्चर को इम्प्रूव करने के लिए हमें क्या करना चाहिए। तो आप कहोगे एग्रीकल्चर को इम्प्रूव करने के लिए हमें तेली तेलंगाना का इरिगेशन सिस्टम को अडॉप्ट भी हम कर सकते हैं। चलिए ये मैं एक और बात बताता हूँ। हाल ही में क्या हुआ, एक अठारह साल का बच्चा था आईआईटी बॉम्बे में, Indian Institute of Technology Bombay में वो पढ़ता था, अठारह साल का, बट वो बिलोंग करता था, एक दलित स्टूडेंट था वो, ठीक है। तो यहाँ पर उसने सुसाइड कर लिया। तो अब लोग मांग रहे हैं कि आईआईटी बॉम्बे के डायरेक्टर का रेजिग्नेशन मिल जाए। अब क्या होता है, एक सजेशन आईआईटी बॉम्बे ये कहती है कि हम दो कैंपस में वाइट सर्वे करने वाले हैं और यहाँ पर ये भी देखा जाएगा जिन बच्चों के साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, ऐसे बच्चे जो एस सी एस टी के हैं जिनके साथ लगातार डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, तो उसमें ये सर्वे किया जा रहा है। उसमें बच्चों से क्या पूछा जाएगा कि हाँ आपके साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन तो नहीं हुआ। दूसरा सर्वे में ये भी चेक किया जाएगा कि जो ऐसे S C S T marginalise section के बच्चों को परेशान किया जाता है उनके अगेंस्ट बहुत कड़ी कार्रवाई भी ली जाए। Among these measures were the S C S T cell mentorship programme, the caste sensitisation course mandatory बताया जा रहा है, जिसमें बात की जाएगी कि सभी कास्ट को एक साथ मिलके रहना है। ये प्रोग्राम भी चलाया जाएगा जिनसे बच्चों के माइंड में ये वैल्यूज़ इनकलकेट भी की जाएंगी, राइट। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट। देखो पेज नंबर है ये फाइव, फाइव में अगर देखोगे ये देखो कोई काम की न्यूज़ ही नहीं है। पेज नंबर फाइव मतलब पूरा एडवर्टाइज से भरा है। पेज नंबर सिक्स अगर आप देखोगे स्पॉटलाइट से भरा है, कोई काम का नहीं, ठीक है। चलिए मेट्रो प्लस, ये पेज नंबर हो गया सेवन, ये भी काम का नहीं है। पेज नंबर एट, आज के पेज नंबर एट में एडिटोरियल है। सबसे पहला एडिटोरियल देखो कि पहला एडिटोरियल यही बोल रहा है कि जो हम जितना ज़्यादा ट्रेड करेंगे, जितना ज़्यादा एक्सपोर्ट करेंगे, उतना ज़्यादा यहाँ एम्प्लॉयमेंट जनरेशन और जीडीपी जनरेशन होगा। देखिए इंडिया का गुड्स का जो एक्सपोर्ट है, जो भारत निर्यात करता है, निर्यात एक्सपोर्ट करता है, उस वजह से क्या होता है, मेजर एक तो लोगों की जॉब लगती है, मेजर जॉब क्रिएटर है।
पर अभी अभी हाल ही में क्या हुआ कि मेजर गुड्स तो इंडिया भेजता अपने दूसरे देशों को, बट जो दूसरे मर्चेंडाइज हैं वो कहीं ना कहीं जो एक्सपोर्ट है वो घटा है, ऐसा पूरे आर्टिकल में बताया जा रहा है। दूसरा, फार्मा प्रोडक्ट भी अपना मोमेंटम खो चुके हैं। फार्मा एक तरह से बहुत आगे से डील कर रहा था। इंडिया के टॉप थर्टी जो एक्सपोर्ट आइटम्स हैं, ज्वेलरी और टेक्सटाइल, इन सब में भी मोमेंटम बहुत ज़्यादा कम है। भारत की एक तो टेक्सटाइल और दूसरा ज्वेलरी भी बहुत प्रचलित थी दूसरे देशों में, उसका मोमेंटम भी कम देखने को मिला। तो ऐसे ही पूरे आर्टिकल में ये फैक्ट दिए गए हैं। तो मेजर मैं यहाँ पर क्या बताना चाहूँगा कि एक तो स्पेशल इकोनॉमिक जोन जिसे एस ई जेड है उसके कंसिडर करना चाहिए और ज़्यादा एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए। दूसरा, एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए क्या होना चाहिए, जो हमारे देखो एक्सपोर्ट कब बढ़ता है, जब नई नई कंपनी आएंगे, जब बैकएंड में वो चीज़ें बन रही होंगी ना। तो माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए अभी यूनियन बजट 2023-2024 में भी बहुत सारे प्रोविज़न दिए गए। तो इस तरह से हम अपना ट्रेड, गुड्स का ट्रेड बढ़ा सकते हैं। स्कॉटलैंड, स्कॉटलैंड एक ऐसा देश जहाँ निकोला स्टर्जन, उन्होंने अपना रेजिग्नेशन जो किया है, फर्स्ट मिनिस्टर स्कॉटलैंड के हैं जिन्होंने अपना रेजिग्नेशन अनाउंस किया है। तो निकोलो और स्टर्जन, आपको इस आर्टिकल को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ये याद रखो कि स्कॉटलैंड के उसने किया। यहाँ पर पूरा आर्टिकल पॉलिटिक्स से भरा है, इसको नहीं करेंगे, हम पढ़ेंगे इसको। देखो, मैं सबसे पहले आप लोगों को बता देता हूँ एक जाल के बारे में। अगर आपको ये जाल दिख रहा है तो इसे पर्स सीने कहते हैं। ये देखो इतना बड़ा जाल होता है, एक तो ये ग्राउंड लेवल पर जाने की ज़रूरत नहीं होती, दूसरा ये इसके सामने जो भी आएगा वो उसको कैप्चर कर लेगा। इवन जो कछुए होते हैं, टर्टल्स होते हैं, उनको भी ये कैप्चर कर लेता है। सबसे पहले इस जाल के बारे में बताता हूँ, फिर एडिटोरियल में क्या आया है वो भी मैं एक्सप्लेन करूँगा। पर्स सिने एक लंबी वॉल से बना है, नेट से बना है, जो कि समुद्र के ऊपर फ्लोट करेगा। और purse line made from steel wire, rope, इनसे बना रहता है। अब होता है क्या, इश्यू क्या है, करंटली क्या हुआ, जो ये जाल मैंने आपको दिखाया वो तमिलनाडु, केरला, पुडुचेरी, उड़ीसा, दादर एंड नगर हवेली, दमन एंड दीव और अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स तक बैन था। ठीक है कि हाँ भाई साहब, ये वाले जो जाल हैं वो तमिलनाडु, केरल, पुडुचेरी में नहीं यूज़ होंगे। वाइल जैसे गुजरात, आंध्र प्रदेश, गोवा, कर्नाटका, उन्होंने इम्पोज नहीं किया ऐसा बैन, बट ये इश्यू यही था कि कुछ राज्य इम्पोज कर रहे थे ये बैन।
पर सबसे नेगेटिव अगर बात करोगे तो इवन जुवेनाइल्स, मतलब जो बच्चे अभी मछलियां हैं वो भी इस जाल में फंस जाते हैं, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा इश्यू था। तो अब मैं आ जाता हूँ एडिटोरियल पे। एडिटोरियल बहुत सिंपल सी बात कहता है, जो ये तमिलनाडु है, जो दूसरे राज्य हैं, लक्षद्वीप हो गया, उड़ीसा है, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने फिशरमैन को परमिशन दी कि आप इस जाल का यूज़ करो ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स के बाद भी, even within E E Z two hundred nautical miles भी आप यूज़ कर सकते हो। हुआ क्या, 2023 24 जनवरी को तमिलनाडु की सरकार ने बैन कर दिया। तो इसके साथ साथ यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि जो यूएन क्लॉज है, United Nation Convention laws of the sea, मतलब जो समुद्र के नियम है कि टेरिटोरियल एरिया है, बार बार नॉटिकल माइल, फिर 200 नॉटिकल माइल, ठीक है, फिर कौन सा कंट्री का कौन सा पानी होगा, तो यहाँ पर यूएन क्लॉज में वो बताया गया है। Conservation measure and obligation which coastal state E Z, ठीक है। यूएन क्लॉज में क्या होता है, जो समुद्र के नियम बनाती है अब जो बॉडी पूरे विश्व के लिए, वो यूएन क्लॉज कहलाती है। तो अब इसने क्या कहा है, इसके अनुसार भी यूएन क्लॉज के article 56.1 A sub clause A, 56.1 sub clause B, 3 UN clause का ये कहता है कि कोस्टल एरिया में भी जो भी लिविंग और नॉन लिविंग रिसोर्सेज हैं उनको हमें सस्टेनेबल तरीके से यूज़ करना चाहिए, पर ऐसा नहीं कि हाँ आप क्या करो पूरी तरह इकोसिस्टम ही बिगाड़ दो। अगर बात करें पर्सिने, जो मैंने आप लोगों को नेट दिखाया, वो 2000 मीटर की उसकी लंबाई होती है, 200 मीटर ये गहरा होता है और ज़्यादा से ज़्यादा मछलियाँ पकड़ता है। सबसे नेगेटिव बात यह है इसमें कि ये इवन जो इसके सामने आता है वो भी चीज़ें कैप्चर कर लेता है। अब देखिए नेक्स्ट ओपिनियन में आते हैं। ओपिनियन में can investment be free of risk 9, उसके लिए कौन लगी हुई है हमारी SEBI, Security and Exchange Board of India, right. Text and context में कुछ है, mapping general Pervez Musharraf legacy, आप सबको पता है परवेज़ मुशर्रफ, ठीक है, उनके बारे में ये आर्टिकल है, जिसको शौक है वो पढ़ सकते हैं, पर डायरेक्टली UPSC के बेसिस पर क्वेश्चन नहीं करेगा, ठीक है। 500 फाइटर एयरक्राफ्ट का एक्विजिशन प्रोसेस अभी चल रही है आर्म फोर्सेज में, और 42 स्क्वाड्रॉन्स को जो है सेलेक्ट कर लिया गया है। नेक्स्ट है एक और चीज़ है, देखो mister Modi, prime minister Modi, उन्होंने आदि महोत्सव को इनॉग्रेट किया नेशनल ट्राइबल फेस्टिवल के दिन। और मैं यहाँ पर से ये आपको बताना चाहूँगा, ट्राइबल, ट्राइफेड, ट्राइफेड क्या होता है, ट्राइफेड क्या होता है, ट्राइबल एरिया जो आ, अपने घरों में रिंगाल वगैरह बनाती है, सोफे वगैरह लकड़ियों से, उनको बेचा जाता है ट्राइफेड के द्वारा। और आ, जो ट्राइबल एरियाज़ हैं उनके लिए भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर की जाती हैं, राइट।
चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, सब पॉलिटिकल है, पॉलिटिकल है। यहाँ पर एक बात बहुत बड़ी की गई कि केंद्र सरकार का एक सबसे बड़ा डिसीजन आया कि ऐसे लोग जिनकी एज पैंसठ वर्ष से ज़्यादा भी है तो वो भी क्या कर सकते हैं, अपना ऑर्गन डोनेट कर सकते हैं। इस बार की अगर मैं आपको स्टैटिक्स से दिखाऊं, किडनी 2022 में साढ़े नौ हज़ार किडनी जो हुई ट्रांसप्लांट की गई, साथ ही साथ लीवर, लीवर भी दो हज़ार, दो हज़ार नौ सौ सत्तावन लीवर, हार्ट दो सौ, ढाई सौ, लंग एक सौ अड़तीस, पेनक्रिया चौबीस तीन। अभी तक क्या था देखो, अभी तक बहुत सिंपल था कि एक प्रोविज़न हुआ करता था कि जो ऑर्गन डोनेट करेगा ना, चाहे कोई भी किडनी हो, लीवर हो, हार्ट हो, लंग हो, पेनक्रियाज हो, तो जो ऑर्गन डोनेट करने वाला होना चाहिए वो पैंसठ साल से कम ही होना चाहिए। अब होता क्या है, लोगों ने ये बोला कि national organ and tissue transplant organisation, जिसे नोटो कहा गया है, उसकी जो गाइडलाइंस कुछ ऐसी हैं कि राइट टू लाइफ को ये वॉयलेट कर रही हैं, क्योंकि इनके मुताबिक तो पैंसठ साल से कम उम्र वाला ही डोनेट कर सकता है ना। अब ऑर्गन तो ऐसी चीज़ हैं जो कभी भी डोनेट किए जा सकते हैं। मैं नब्बे साल का हूँ, इवन मरोणोपरांत मरने के बाद भी डोनेट कर सकते हैं। तो अभी केंद्र सरकार ने ये कहा कि ऐसे लोग जिनकी एज पैंसठ साल से ज़्यादा भी है वो भी क्या कर सकते हैं, ऑर्गन डोनेट कर सकते हैं, ठीक है। उसको रिमूव कर देना चाहिए, ठीक है। इससे पहले और रिमूव भी कर दिया गया है, have been, had been removed, right. कि सरकार ने कहा कि जो प्रोविज़न था कि पैंसठ साल के बाद के जो लोग हैं वो ऑर्गन डोनेशन नहीं कर सकते, तो उस पूरे प्रोविज़न को ही केंद्र सरकार ने हटा दिया। चलिए सबसे पहले चीता के बारे में बात करते हैं। कूनो नेशनल पार्क जो कि है मध्य प्रदेश, आ, उस नेशनल पार्क में नामीबिया से चीता लाए गए। इस बार साउथ अफ्रीका से चीते लाए जा रहे हैं जो कि आज पहुंच चुके होंगे। इंडिया में बावन परसेंट वर्ल्ड की नई लेप्रोसी पेशेंट देखने को मिलते हैं, ऐसी रिपोर्ट कहती है। और ज़्यादा से ज़्यादा कोविड नाइन्टीन ने लेप्रोसी कैंडिडेट में ही जो है अटैक किया है। देखो इंडिया की जो कुष्ठ रोग होता है पूरे वर्ल्ड का बावन परसेंट है, सोचो बहुत बड़ी बात यहाँ पर हो जाती है। चलिए नेक्स्ट आप वर्ल्ड लेवल के बारे में बात करते हैं। Russia monstrous bureaucracy is impeding Ukraine war. Russia और यूक्रेन का वॉर चल रहा है, देखते हैं कब ख़त्म होता है। और निकोला स्ट्रजन, ये वो हैं जो पहले मिनिस्टर हैं जिन्होंने रिज़ाइन कर दिया, अपना अनाउंस कर दिया। और टर्की में, सीरिया में अर्थक्वेक चल रहा है, बारह हज़ार से ज़्यादा लोग मारे गए हैं, सोचो बहुत बड़ी बात है। बिजनेस में IOC contradicts Adani over terms of port use agreement for LPG import. अभी देखिए जैसे चौबीस जनवरी को हिंडनबर्ग रिपोर्ट आई और उसके बेसिस पे बहुत सारे अडानी के शेयरों को लॉस भी देखने को मिला, क्योंकि बहुत ज़्यादा नेगेटिव मार्केट में खबरें आ रही थी। तो अभी क्या बोला है सुप्रीम कोर्ट ने आ, मतलब केंद्र सरकार ने ये बोला है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ये बोला है सुप्रीम कोर्ट से कि जो अदानी की अगर सपोज मैनिपुलेशन हुआ तो अचानक से न्यूज़ मत देना, क्योंकि मार्केट हो सकती है अपसेट, अचानक से नीचे डूब सकती है। इससे क्या होगा, हमारी जो डोमेस्टिक इन्वेस्टर हैं, इवन एज वेल एज जो फॉरेन इन्वेस्टर जो फॉरेन से इन्वेस्ट करते हैं भारत में, उनकी जो फंडिंग है, जो इन्वेस्ट कर रहे हैं वो कम हो सकता है, क्योंकि ये एक नेगेटिव इमेज बना देती है पूरे इंडिया के लिए। स्पोर्ट्स सेक्शन में आपको कुछ काम की नहीं है, तो आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे और एंड कोड रखते हैं ईडी, ठीक है, इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.